हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज के इस रेसिपी वीडियो पे। और आज हम लोग मकई में से इनके दानों को निकालकर इससे वड़ा बनाएंगे, जो खाने में स्वादिष्ट तो बनती है और मकई हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद भी होता है। तीन पीस मकई में से दानों को निकाल कर रखा है और अब इसे हम अच्छे से एक दो बार वॉश कर लेंगे। जो भी छिलके या रेसे वगैरह सबको अच्छे से इनमें से साफ़ कर लेना है। और फिर हम इसे ग्राइंडर के जार पे लेंगे। इसके साथ हमें पानी नहीं डालना है। इसके साथ हम ऐड करेंगे 10 से 12 कच्ची मिर्च। अपने स्वाद अनुसार हरे मिर्च को डालें आप, और तीन गांठ छिली हुई लहसुन। अब इन सभी चीज़ों को दरदरा पीसकर तैयार करेंगे। अब पीसे हुए मकई को ग्राइंडर में से निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच या स्वाद अनुसार काला नमक और दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज। अब इसे हम मसालों के साथ में मिक्स कर लेंगे। चम्मच से या हाथों से जैसा आपको अच्छा लगे आप अच्छे से इसे मिला लें। अब इसे फ्राई करने के लिए हम एक कढ़ाई पर सरसों तेल को गर्म होने दे रहे हैं। तेल जब बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका हो तब इस बैटर को हाथों में लेके वड़े बनाएंगे। वड़े बनाकर रखना नहीं है, ये चिपक जाएंगे। इसे हम इस तरह से बना बना करके डायरेक्ट ऑयल पर फ्राई होने के लिए छोड़ेंगे। कुछ देर फ्राई करने के बाद इसे हम पलट लेंगे और दोनों तरफ अच्छे से फ्राई करेंगे। देख सकते हैं अब आप दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इसे अब हम ऑयल पर से निकालकर बाकी बचे बैटर को भी इसी तरीके से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी तैयार हो चुकी है। makai ke vade को बनाने के बाद इसे आप टोमेटो केचप डालकर गर्मा-गर्म खा सकते हैं। धन्यवाद।